इस वक्त की सबसे बड़ी खबर आ रही है राजधानी भोपाल से जहाँ पर मुख्य मंतरी सिवराज सिंग चोहान ने महत्पुन बैठक में सबसे बड़ा फेसला लिया है यह बेठक मुख्य मंतरी निवास पर चल रही थी जिसमें कोवीट को लेकर बड़े फेसले लिये है चीनवाडा कल रात आड़ बजे से साथ दिन का फुल लोग डाउन चीनवाडा में रहेगा वही साजापुर में ताड़ बजे से दो दिन का फुल लोग डाउन रहेगा और जिस तरीके से कोवीट संक्रमीत लोग पाये जा रहे है इसी को चलते जो है मुख्य मंतरी सिवराज सिंग चोहान ने ये बड़ा फेसला लिया है और तीन महीने तक जो सास की कारेले है वो सबते में पास दिन खुलेंगे दस से छे बजे तक ये महत्पून फेसले जो है मुख्य मंतरी सिवराज सिंग चोहान ने लिये इस समय हमारे साथ हमारे भारत पार्टी लोग उन से जानने की कोशिश करेंगे आखिर में क्या कुछ बड़े फेसले मुख्य मंतरी सिवराज सिंग चोहान ने लिये है भारत देखे बताते कि मुख्य मंतरी निबास पर एक हाई लेबल कमिटी की बैठक की गई थी और इसी के दोरान कई महत्पून निड़ने लिए गए हैं बड़ते प्रदेश में कुरोना संक्रमेंट कहीं न कहीं अब जहां प्रशाशन के लिए चिंताओं का विशे हैं उसको लेकर के ये महत्पून फेसले थे हाला कि लगातार क्राइसेस मेनेजमेंट की बीठिक में मुक्रमेतरी शुरासिन चुहान प्रदेश के सभी आला अधिकारियों से मुखातिफ होते रहे थे कि साथ चर्चाएं कर रहे थे खासकर अगर हम बात करें इंदोर भोपाल शाजापूर छिंदवाला यह ऐसे जिल्व है जहां पर संक्रमीड मरीजो का आकड़ा है वो लगातार बढ़ता जा रहा है इसी महत्पून फेसले को लेकर के अगर हम बात की जाए तो शाश की जो क खुलेंगे जैसा कि बता है कि सुबच दस बजे के करीब जो नियमित रूप से जो कार्याले खुलते हैं वो शे बज़े बंद कर दिये जाएंगे मतलब शनिवार और रविवार के दिन यह कार्याले बंद रहेंगे अब पांच दिनों तक आम लोगों के जो नीजी कार्या हो कि तो शाष्की कार्याला में साथ इसाथ सेनेटाइजर और यह सारे तमाम जो गरुना की गाइडलाइन के तहत नियम बनाए गए उसका विशेज ध्यान दिया जाएगा साथ ही महतपूर्ण फैसला लेते हो मुक्षमिंत्री शोहान प्रदेश जिले में नगरी छेतर जि जिस तरह के सकती प्रशाशन बरत रहा है वहीं एक महतपूर्ण फैसला लिया है जहां पर अगर हम बात करें तो संपूर्ण चिंदवाड़ा में कल आठ अप्रेल की रातरी से आठ वजे तक आगामी साथ दिन के लिए संपूर्ण लागडाउन किया गया है वहीं मुक्षम यहां पर लापरवाई हुई है जो जिस तरह से जिस तरह से कोईट संक्रमीत लोग इन दोनों जिलों में जादतर मिल रहे और जाने भी जा रही है। लेकिन जिस तरह से कोरोना वाइरस का ये दूसरा वापस से एक बार दोबारा हमें 2021 में देखने को मिल रहा है तो कहीं न कहीं ये अंदाजा लगा जा सकता है कि किस तरह की लापरवाही यहां पर बरती गई है अलाकि प्रशाशन तवाम वो कड़े रुख अपना रहा है हम द करते हैं मास लगानी के लिए जाग रुपता के लिए करते हैं वेक्सीनेशन जिस प्रकार से चल रहा है तो तुमाम प्रयास तो जो है प्रशाशन दोरा किया जा रहा है लेकिन आम लोग जिस तरह से पार्टी आयोजन कर लेना भव शादियां समारों चोटे-चोटे बश्चक घूमना मारकेट में जिस तरह का क्राउड दीख रहा है वह तमाम यह जो लोग है वह अखिर मान नहीं रहा है लोगों को अभी भी समझ नहीं पाए है कि किस तरह से हम कोरुए के साथ जी सकते हैं यह पहले ही कह दिया गया था कि अब हमें कोरुणा संकर्मेंट के साथ जीना है लेकिन जितनी हम सेप्टी रखेंगे जितनी हम सुरच्छा रखेंगे इस तरीके से दूसरे राज्यों से जो लोग यहां मद्परदेश में आ रहे हैं उनकी किस तरीके से मॉनिटरिंग की जा रही है उनके कोवीट का टेस्ट हो रहा है यह नहीं इसको लेकर क् से प्रसासन ध्यान दे रहा है देखिये बतादे क्योंकि आपने कहा की बहर से आने वाले लोग तो मारे मदपरदेश की सीमा की अगर हम बात करते हैं तो सबसे नजदी की हमारा जो दूसरा राज्य है हम बात करें चाहिए पिर महराश्ट की बात करें तो यह दोनों बॉरडर हमारे से जुड़ी हुई है और यहां पर सबसे ज़्यादा केसिस देखने को मिल रहा है हाला कि जै कई लोग जो ब्यपार छेतर में हैं वह महराश्ट जाते हैं दोर आते हैं तो कई ऐसे लोग हैं जिनकी मोनेटरिंग की जारी है वहां से आने वाली बसों पे रिशेज ध्यान रखना जा रहा है लोगों का रिकॉर्ड जो हैं जो हमारे ऊसे हैं वहां पर बिना किसी भी नहीं की जाएगी तो उसे दो साल के लिए अब हवाई यात्रा से उसे प्रतिबन लगा दिया जाएगा तो ऐसे कड़े निर्ने जहा वह लागातार लिये जा रहे हैं मुख्यमंत्री शिवराज सिंग चुहान चिंतित है जहां पर अपने परिवार शहर में खुद वो सड़कों पर नजर आ रहा है खुद वो लोगों से आवन करते आ रहा है तो कहीं ना कहीं लोगों में जब अब तक यह अवेर्नेस नहीं आएगी कोईट की गाइडलाइनों का पालन नहीं करेंगे व्यापार व्युसाय पर भी असर पड़ रहा है लेकिन व्यापार व्युसाय से जरूरी है बड़ा यह महमारी क्योंकि इस महमारी से निपटने के लिए जिस तरह के प्रयास लगातार है तो कहीं न कहीं यह घातक हो चुका है मध्यप्रदेश के लिए और एक और बड़ी बात तो यह भी है कि जिस तरीके से कोवीट फेल रहा है तो अस्पतालों में भी जगा नहीं है ऐसे मैं क्या लगता है आपको कि आने वाले दिलों में कौन से ऐसे एरिया है जिने लोग लगाना पड़ेगा मुख्यमंत्री शिवराज सिंग चोहां जी का यह साफ कहना था कि किसी भी लागडाउन जैसी परस्तितियों का वह मन नहीं है सरकार का कि लागडून लगाने से ही संक्रमन पर जीत की जा सकती है लेकिन जब तक लागडाउन में भी अगर लोग संक्रम दिहाद हो चाहे वो शहर हो प्रदेश की मुख्या के लिए जिमेदारी बनती है प्रदेश के मुख्या के लिए प्रदेश सबसे पहले है और वहां पर रहने वाली वो जनता है चाहे वो दिहाद की हो चाहे वो गाओं की उनकी सुरक्षा के लिए तमाम वो जो हम बात करें तमाम जिस तरह से शाष की अधिकारियों को लगातार वो मॉनिटरिंग कर रहे हैं, लगातार ये कहते नदर आ रहे हैं कि अगर किसी भी चूप में लापरवाही होगी तो वो चाहे शाष की अधिकारी हो, उसे भी वक्षा नहीं जाएगा, क्योंकि उनका ये साफ कहना है कि जिस तरह की महामारी है, उसमें लोगों को परिशानी ना हो, ऐसा काम करें, लोगों में जागरूकता है, जागरूकता के लिए सबी धर्मों के जो धर्म गुरू है, उनसे भी लगातार चर्चाय चल रही है, जनपरती निदियों से भी चर्चाय की गई है, और तमाम वक्त बॉर्डर पर खड़े हैं, जो हालात है, क्योंकि अभी भी लोग अगर समलते हैं, तो कही ना कही इस कोरोना की चेन को हम तोड़ सकते हैं, लेकिन लोगों में अगर जागरूकता नहीं रही, इस तरह से ही लोग बिना मास के या बिना सोसल डिस्टेंसिंग के या बि प्रसासन को लाठी चार्ज भी करना होता है क्योंकि ऐसी हालाद बन जाते हैं तो ऐसे में कहीं ना कहीं दो चेहरे सामने आते हैं पुलिस के एक अच्छा और एक बुरा तो ऐसे में अगर लोग अगर खुद नहीं समझ पाएंगे तो वह अपनी जान को खत्रे में डाल रहे ह तो ऐसे में किस तरीके से लोगों को भी समझाईज देना चाहिए प्रसासन को और बिना हाथ पेर चलाए बिना लाटी चार्ज करें बिना लोगों को मार पीट करें लोगों को समझाईज देकर वो घर से बाहर ना लिख लगाई जाएगी प्रदेश के अलग अलग शहरों से इस तरह के वीडियो देखने को मिल रहे हैं, लगातार इंदोर में भी कई ऐसे वीडियो सामने आये हैं, जहां मास को लेकर बरबरता अपनाई गई है, चाहे वो प्रिशासन हो, चाहे नगर निगम हो, जा जिला प्रिशासन अधिकारी हो, लेकिन क्योंकि ये संक्रमन एक अद्रिश वाइरस है, और इससे निपटने के लिए तमाम वो प्रियास किये जा रहा है, कई ऐसे लोग हैं, जो कहीं न कहीं, हमने पिछली बार भी देखा कि पेरा मेडिकल डॉक्टरों के उपर हमला किया गया था, डॉक्टरों के साथ वि पुलिस विभाग की बात करें तो लगातार उनका हर व्यक्ति से मुलाकात होती, लेकिन हमने इनका अलग ही परिदर से भी देखा, चाहे वो नगर निगम हो, चाहे पुलिस विभाग हो, चाहे प्रशाशन हो, इस लागडाउन की घड़ी के दोरान, जो मानवी चेहरा पु पुलिस प्रशाशन के लोग थे और यही जिला प्रशाशन के लोग थे जिन्होंने कराई थी, तमाम उसमें सबसे बड़ा हाथ हमारी शहर की जनता का भी रहा, शहर की जनताओं ने भी आगे बढ़ चड़कर इस कोरोना महमारी में हिस्सा लिया था और दिल खोल करता प्रशाशन का विरोध करते हैं, लेकिन इसके बावजूद भी प्रशाशन से भी लगातार जागरूप कर रहा है, हम देखते हैं कि अभी सभी धर्मों की जिस तरह के बेठक ली गई थी, बढ़ चाड़कर सभी धर्मों के लोगों ने इसका जागरूपता अभ्यान के तह करा चुकी हैं, तो जैसे जैसे वेक्षिनेशन का कार ये बढ़ता जाएगा, वैसे वैसे हम कुरूना पर भी जीत बहुत बहुत सुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद बात करने के लिए, तो जिस तरीके से मुख्यमंतरी सिवरासिंग चोहां ने एक महत्कून फेसला लि लिया, देवास, इंदोर, भोपाल, आसपास के जितने भी इलाके हैं, जहां पर कोवीट संक्रमीट लोग पाए जा रहे हैं, आपको सबसे पहले आपके परिवार को ध्यान रखना है, आपके बुजर्गों का ध्यान रखना है, और इस कोवीट के समय में इस लगातार जो ह आपके लिए, अगर आप पुलिस प्रसासन का सयोग नहीं करेंगे, तो कोवीट इसी तरीके से फिलेगा, अगर वो आपको रोक रहे, तो आपकी भलाई के लिए रोक रहे, तो इस तरीके से अब सभी को ध्यान देना चाहिए, लेकिन जिस तरीके से मत्यप्रजेस में लग है, फिलाल इतना ही है, आप देख तरी है, A.C.N. भारत, नमस्कार.